हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर हमें फ्रैक्शन नंबर को कंपेयर करना हो तो किस तरीके से किया जाता है। मतलब अगर हमें बताना हो दो फ्रैक्शन के बीच में कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है तो किस तरीके से पता लगाएंगे, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है तीन बटे पाँच है और पाँच बटे सात है। अब हमें बताना है दोनों में से कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। तो सबसे आसान तरीका हमारे पास क्या है, देखिए हमें हमारे पास जो फ्रैक्शन दे रखा है, एक है तीन बटे पाँच, एक है पाँच बटे सात। ठीक है, सबसे आसान तरीका ये है, यहाँ पर जो है इस वाले नंबर को हम इससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं सात से, मतलब तीन को गुना करा सात से तो ये कितना आ गया, इक्कीस आ गया। और इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं इसके डिनोमिनेटर से, तो पाँच गुना पाँच ये कितना हो गया, पच्चीस हो गया। अब देखिए दोनों में से छोटा कौन सा है बड़ा कौन सा है, छोटा हमारे पास इक्कीस है और बड़ा हमारा पच्चीस है। ठीक है, तो बड़ा पच्चीस है, मतलब कि इस वाले नंबर को हमने अगर इससे मल्टीप्लाई करा तो हमारा पच्चीस आ रहा है, तो यानी ये वाला जो फ्रैक्शन है, ठीक है, सेकंड वाला जो फ्रैक्शन है वो हमारा बड़ा होगा। तो तीन बट्टे पाँच जो है वो छोटा होगा, ठीक है, किससे, पाँच बट्टे सात से। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ऊपर वाले नंबर को अगर हम नीचे वाले नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं और जो बड़ा आएगा जिस वाले फ्रैक्शन का वो हमारा बड़ा होगा। ठीक है, अब ऐसे इसमें देखते हैं, देखिए इसको अगर मैं सात से मल्टीप्लाई करूं, तीन सत्ते इक्कीस हो गया, और इस चार को मैं इस आठ से मल्टीप्लाई करूं तो चार अट्ठे बत्तीस हो गया, तो बत्तीस बड़ा है। ठीक है, चार से मल्टीप्लाई करा है आठ को तो बत्तीस आ रहा है, तो हमारा ये वाला चार बट्टे सात जो है वो बड़ा होगा। तो तीन बट्टे आठ और चार बट्टे सात, इसमें से ये बड़ा हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं। अब माइनस में फ्रैक्शन दिया हो तो कैसे देखना है, उसमें भी बिल्कुल हमें सेम करना है। माइनस दो जो है ये हमारा, इसको हम दस से गुना करेंगे तो माइनस दो को गुना करा दस से तो माइनस बीस हो गया, और माइनस तीन को गुना करा हमने सात से, माइनस तीन को गुना करा हमने सात से तो माइनस का इक्कीस हो गया। अब देखिए माइनस वाले नंबर में हम छोटा बड़ा कैसे पता लगाते हैं, देखिए जो भी नंबर माइनस का, यहाँ पे माइनस बीस है और माइनस इक्कीस है, ठीक है, तो यहाँ पर जो बड़ा वाला होगा वो माइनस का बीस होगा। ठीक है, और माइनस का बीस आ रहा है माइनस दो से मल्टीप्लाई करने के बाद, तो माइनस का दो बट्टे सात जो है वो बड़ा होगा माइनस के तीन बट्टे दस से। ठीक है, अब देखते हैं डी वाला, तीन बट्टे पाँच है और नौ बट्टे पंद्रह है, तो तीन को अगर मैं पंद्रह से गुना करूं, तीन गुना पंद्रह पंद्रह तिया पैंतालीस हो गया और नौ को हमें पाँच से गुना करूँ, नौ गुना पाँच ये भी पैंतालीस, तो दोनों बराबर आ रहे हैं, तो तीन बटे पाँच बराबर होगा नौ बटे पंद्रह के। ठीक है, तो इस तरीके से हम फ्रैक्शन को आसानी से कंपेयर कर सकते हैं और देख सकते हैं कौन सा फ्रैक्शन छोटा है और कौन सा बड़ा है या फिर कौन सा इक्वल है। तो उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.